हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel learn Italian in Hindi पे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कन्वर्सेशन के बारे में कि अगर Italian language में किसी को बोलना है कि मैं फिसल गया, या ध्यान से यह फिसल जाएगा, या यह गिर गया, या गिर जाएगा, तो इनमें कौन सी वर्ब्स यूज़ ली जाती है, कौन से जो वर्ड्स यूज़ लिए जाते हैं कि इसको देखना यह ठंडा हुआ है कि नहीं, तो इन सब लाइनों को कैसे Italian language में बोलते हैं ये हम आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। और एक हमने प्लेलिस्ट बनाई है learn Italian in thirty days, जो आपको तीस वीडियोज़ है, उसमें थर्टी वीडियोज़ है जो आपको लैंग्वेज बोलने में सीखने में काफ़ी हेल्प करेंगे। और जो नए व्यूअर है जो अभी रिसेंटली स्टार्ट कर की है लैंग्वेज सीखना, तो उनसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, छोटी सी एडवाइस देना चाहता हूँ कि जो स्टार्टिंग के वीडियोज़ हैं वो देखें आप, वहाँ से शुरू करिए, धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप आप लैंग्वेज सीखने की जो वो शुरुआत करिए, तभी आप लैंग्वेज अच्छे से सीख पाएंगे। तो सबसे पहले गिनती, छोटे छोटे वर्ड्स हो गए, सप्ताह के नाम हो गए, महीने के नाम हो गए, इन सब चीज़ों से आप स्टार्टिंग करें लैंग्वेज सीखने की, जिससे आप काफ़ी जल्दी लैंग्वेज सीख पाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप सबसे पहले स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि मैं फिसल गया, मैं स्लिप हो गया, तो स्लिप होने की, फिसलने की वर्ब है शिवोलारे, और मैं फिसल गया तो वर्ब है पास्ट में, इसलिए सोनो शिवोलातो, सोनो शिवोलातो, मैं फिसल गया, मैं स्लिप हो गया। अगर किसी को बोलना है कि मैं स्लिप हो गया हूँ तो सोनो शिवोलातो आप इस तरीके से बोल सकते हो। या अगर बोलना है कि मेरा पैर फिसल गया तो मी ए शिवोलातो इल पिएदे, मी ए शिवोलातो इल पिएदे, मेरा पैर फिसल गया, मेरा पैर स्लिप हो गया, तो मी ए शिवोलातो इल पिएदे, आप इस तरीके से बोल सकते हो। इसके बाद में जो वर्ब है जो स्लिप होने की, फिसलने की, वो है शिवोलारे, एस सी आई शी, शिवोलारे, इस तरीके से वर्ब को प्रोनाउंस करते हैं, बोलते हैं। तो शिवोलारे वर्ब हो गई टू स्लिप, फिसलने की। इसके बाद में है सावधान रहे, ये फिसल ना जाना। कोई भी रोड है, आंगन है, जो भी है, और आपको अगर कोई बोल दे या आपको बोलना है किसी को कि ध्यान से फिसल ना जाना, तो अतेंसियोने नॉन शिवोलारे, अतेंसियोने ध्यान से, अतेंता ये भी शॉर्ट में आप बोल सकते हो, अतेंता नॉन शिवोलारे, ध्यान से फिसल ना जाना, सावधानी से फिसल ना जाना, तो नॉन शिवोलारे इस तरीके से आप बोल सकते हो। कॉन अतेंसियोने ध्यान से फिसल ना जाना, नॉन शिवोलारे इस तरीके से आप बोल सकते हो। या अगर आपको बोलना है कि यहाँ पैर फिसल रहा है, कोई सड़क है, कोई जगह है और आपको बोलना है कि यहाँ पर पैर फिसल रहा है, तो il piede sta scivolando qui, तो जो scivolare वर्ब है वो है फिसलने की, और फिसल रहा है वर्ब है प्रेजेंट में, तो scivolando। इल piede मतलब पैर, स्ता, स्ता आया है पैर के लिए, लुई ले में आ गया पैर। इल piede sta scivolando मतलब यहाँ पैर फिसल रहा है, तो पैर हो गया थर्ड पर्सन, मतलब कि जो थर्ड ऑब्जेक्टिव है वो हो गया और वह फिसल रहा है, तो स्ता लगा सकते हैं हम। इल piede sta scivolando qui मतलब यहाँ पैर फिसल रहा है, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में आपको पूछना है कि यह चिकना क्यों है, स्मूथ क्यों है, कोई भी आंगन वगैरह है और आपको पूछना है कि यह स्मूथ क्यों है, चिकना क्यों है, यहाँ पर चिकना क्यों है, तो perché è liscio, perché è liscio, liscio बोलते हैं चिकना, स्मूथ उसको, और आपको पूछना है कि यह चिकना क्यों है, तो perché è liscio, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में अगर आपसे कोई पूछ ले perché è liscio, ये चिकना क्यों है, और आपको बोलना है क्योंकि यहाँ पर तेल गिरा हुआ है, तो perché qui si è caduto olio, perché qui si è caduto olio। Cadere verb है गिरने की, टू फॉल, और जो वर्ब है गिर चुकी मतलब यहाँ तेल गिरा हुआ है, तो caduto, इस तरीके से हम बोलेंगे perché qui si è caduto olio, क्योंकि यहाँ पर तेल गिरा हुआ है इसलिए ये चिकना है, इस, इस तरीके से आप बोल सकते हो किसी को भी। इसके बाद में जो cadere वर्ब आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ये होगी गिरना, तो गिरने के लिए cadere वर्ब का यूज़ लिया जाता है। इसके बाद में है जैसे कि मैं गिर गया, अगर आपको बोलना है तो cadere वर्ब का यूज़ लिया जाएगा, और मैं गिर गया वर्ब है पास्ट में, इसलिए हम बोलेंगे caduto, sono caduto, मैं गिर गया, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। या अगर आपको दूसरे व्यक्ति से पूछना है कि तुम कहाँ गिर गए, तो perché sei caduto, इस तरीके से आप पूछ सकते हो। इसके बाद में अगर मैं सड़क पर गिर गया तो sono caduto per strada, sono caduto per strada, मैं सड़क पर गिर गया। Sono caduto dalle scale, मैं सीढ़ियों में गिर गया, सीढ़ियों पर गिर गया, इस तरीके से आप बोल सकते हो, cadere वर्ब का इस्तेमाल ले सकते हो। और अगर दूसरे व्यक्ति को पूछना है सेकंड पर्सन को कि तुम कहाँ गिर गए, तो dove sei caduto, तुम कहाँ गिरे या कहाँ गिर गए, dove sei caduto, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में है सावधान रहे नहीं तो यह गिर जाएगा, कोई भी चीज़ है आपके पास और आपको बोलना है ध्यान से यह गिर जाएगा नहीं तो, तो attenzione o cadrà, cadere verb है लेकिन फ्यूचर में है, इसलिए आप यह गिर जाएगा इसलिए हम बोलेंगे cadrà, attenzione o cadrà, ध्यान से नहीं तो यह गिर जाएगा, इस तरीके से आप बोल सकते हो, प्रोनाउंस कर सकते हो। इसके बाद में है यह गिर गया, मैं क्या करूँ, è caduto cosa devo fare, è caduto cosa devo fare, यह गिर गया मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में है यह अपने आप गिर गया, मैंने इसे नहीं छुआ, तो è caduto da solo, è caduto da solo, यह अपने आप गिर गया। Non l'ho toccato, non l'ho toccato मतलब मैंने इसे नहीं छुआ।
नॉन ओ toccato मतलब मैंने नहीं छुआ, और मैंने इसे नहीं छुआ तो इसे जो पर्टिकुलर चीज़ है इसे तो हम लगाएंगे एल एच ओ लो, मतलब मैंने इसे। नॉन लो toccato मतलब मैंने इसे नहीं छुआ, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। तो कोई भी चीज़ है और उस चीज़ को हमें बोलना है कि मैंने इसे नहीं खाया तो non l'ho mangiato, मैंने इसे नहीं खाया, तो इसे उसके लिए हम लगाएंगे लो, ओ लगाएंगे non ho mangiato, मैंने नहीं खाया, और मैंने इसे नहीं खाया तो non l'ho mangiato, इस तरीके से आप बोल सकते हो। तो ये फ़र्क है, जो एल लगता है वो आता है किसी चीज़ के लिए। È caduto da solo, ये अपने आप गिर गया, non l'ho toccato, मैंने इसे टच नहीं किया, मैंने इसे नहीं छुआ, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में है जो toccare verb है, ये है टू टच, किसी भी चीज़ को छूना। इसके बाद में है इसे छूना मत, इसे टच मत करना, तो non toccarlo, non toccarlo मतलब इसे छूना मत। जिस वर्ड के पीछे एल ओ लग गया toccarlo मतलब इसे मत छूना, चीज़ के लिए हम पीछे एल ओ लगाएंगे। जैसे अभी मैंने बताया था लो, वो आया है, मैंने इसे नहीं छुआ, और इसे मत छूना तो नॉन toccarlo, पीछे वो सेम ही रहेगा एल ओ। नॉन toccarlo मतलब इसे छूना मत, इस तरीके से हम बोल सकते हैं, इसे टच मत करना। इसके बाद में है इसे टच करके देखें कि ये ठंडा हुआ है या नहीं, तो toccalo e vedi se si raffredda, toccalo e vedi, इसे टच करें और देखें, इसे छुएं और देखें, se si raffredda, ये ठंडा हुआ है या नहीं, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में अगर आपको बोलना है कि नहीं ये अभी भी गर्म है, तो no è ancora caldo, no è ancora caldo, नहीं ये अभी भी गर्म है, ये अभी भी गर्म है, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में इसे किसने छुआ, इसे किसने टच किया, तो chi l'ha toccato, chi l'ha toccato, जो भी मैंने पीछे बताया था, जो एल लगता है वह चीज़ के लिए आता है, किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए, कि इसे किसने छुआ, तो इसे इसके लिए है ला, एच ए आ गया आ मतलब किसे छू, आ, किसने छुआ, और एल एच ए हो गया इसे किसने छुआ, कोई भी चीज़ है इसे किसने छुआ, आ आया है थर्ड पर्सन के लिए मतलब किसने छुआ, और इसे इसके लिए है ला, एल, एल ला मतलब की ला तो का, तो मतलब इसे किसने छुआ, इसे किसने टच किया, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में है मैंने इसे टच नहीं किया, तो नॉन लो toccato, non l'ho toccato, मैंने इसे टच नहीं किया। अगर हम एल हटा देंगे नॉन लो toccato, मैंने नहीं छुआ। और कोई चीज़ है आपको बोलना है कि मैंने इसे नहीं टच किया, मैंने नहीं छुआ, तो नॉन लो toccato, इस तरीके से आप बोल सकते हो। इसके बाद में है तो फिर ये कैसे गिरा, ये गिरा कैसे, तो allora come è caduto, तो ये गिरा कैसे, तो इस तरीके से आप बोल सकते हो allora come è caduto, तो फिर ये गिरा कैसे। अगर आपको पूछना है तो आप इस तरीके से पूछ सकते हो। और अगर आपसे आप, आप किसी को पूछते हो कि allora come è caduto, तो ये गिरा कैसे, और आपको कोई बोल दे कि ये हवा से गिर गया, तो è caduto dal vento, è caduto dal vento, ये हवा से गिर गया। वेंतो बोलते हैं हवा, वाइंड।
आरिया बोलते हैं एयर को, वायु को। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं è caduto dal vento, è caduto da solo, ये अपने आप गिर गया, è caduto da solo, ये अपने आप गिर गया। इस तरीके से भी आप बोल सकते हो। तो दोस्तों यह आज का अपना वीडियो कन्वर्सेशन के बारे में कि अगर Italian language में बातचीत करनी है तो कैसे, कौन से वर्ड्स यूज़ लिए जाते हैं, कौन कौन सी वर्ब्स है जो फिसलने में, गिरने में काम में ली जाती है, ये हम आज इस वीडियो में सीखी है। उम्मीद आपको वीडियो समझ में आए। जो भी चीज़ आपको समझ में नहीं आई है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनको भी इटालियन सीखने में आसानी हो। नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर बनाना है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।